दमश्कार दोस्तों आप सभी का स्वालत है यूट्यूब चैनल लॉईजी में और पुलीस इन्वेस्टिकेशन खतम होने के बाथ चार सीट के बारे में हम लोगोंने अनेक बार ये शब्द सुना है ये चार सीट क्या होती है अत्वा चालान क्या होता है इसे हिंदी में अंतिम पुलीस प्रतिवेदन रिपोर्ट भी कहा जाता है या फाइनल रिपोर्ट के नाम से भी इसे जाना जाता है तो आज हम समझने वाले हैं चार सीट अत्वा चालान अत्वा अंतिम प्रतिवेदन र चालान हम सभी को पता है कि जब कभी भी कोई अपराद होता है और उस अपराद की F.I.R. दर्ज करवाई जाती है पुलिस थाने में या पुलिस स्टेशन में तो जब F.I.R. दर्ज हो जाती है अंडर सेक्शन 154 CRPC उसके उपरान पुलीस अधिकारी द्वारा इन्वेस्टिक करना आरूपी के खिलाब सबूत इखटे करना यह उद्देश होता है इन्वेस्टिकेशन का तो जब भी F.I.R. दर्ज होती है तो उसकी पुलीस इन्वेस्टिकेशन की सारी बाते बताई गई है एक सो चोपर में F.I.R. दर्ज होगी एक सो चेप 156 में पुलीस इन्वेस्टिकेशन चालू करतेगी 161 में पुलीस गवाओं के कथन लेगी मजिस्टिके सामने कनफेशनल स्टेट्मेंट रिकॉर्ड करवाएगी 164 में इसे पुलीस के विविन जो प्रक्रिया है अन्वेक्षन की प्रक्रिया है वो बताई जाती है और 173 में याने धारा 173 में जब पुलीस पूरी इन्वेस्टिकेशन पूरी कर लेती है तो इसी स् अब इन्वेस्टिकेशन में दो बाते हो सकती है एक बात हो सकती है यह कि अपराध पंजीवत नहीं हुआ लेकिन एविडेंस मिल जाते हैं और यह सिद्ध होता है कि जो F.I.R. में किये गए कथन है वो सही है पुलीस की इन्वेस्टिकेशन के अनुसार अपराध हुआ है साक्षों ने भी का है एविडेंस भी मिले है तो इस सिद्धी में अपराध हुआ है इसलिए 173 की चार्शिट प्रस्तुत की जाती है और यह मजिस्ट्रेट के सामन किये गाए है उसके बारे में मटेरियल और एविडेंस क्या कलेक्ट हो है जो भी एरिया का मजिस्ट्रेट होता है दंडा दिकारी होता है उसके सामने चार्शिट प्रस्तुत की जाती है अलाकि पुलीस रिपोर्ट टू आर में बताई गई है दंड प्रक्रिया सहींता के से 173 क्लॉस 2 में मजिस्ट्रेट के सामने पेज की जाती है उसी को ही पुलीस रिपोर्ट कहा जाएगा अब इसके कुछ इंपोर्टेंट बातों को हम देखते हैं सबसे पहले तो यह फाइनल रिपोर्ट किस प्रारूप में दी जाएगी यह जो चार्शिट है वो किस अब चालन में क्या-क्यान शामीर होती है ने मnine अप्विस अधर्णाउयन भी करें ईससे प्राप्त ही पुलीस अधिकारी द्वारा वहीं इल्लेकद की गई हैbok्एति बिड़ से उसे प्राप्त लिए सूशना तो नेचर आफ इंफॉर्मेशन लिखी जाती है अक्यूस्ट की डिटेल लिखी जाती है अपराद कोन से अपराद के बारे में और किस धंक से किया गया क्या मेंनर अपराद करने का यह बाते भी उसमें चार्ड शीट के अंदर यह उस बात का विवरान उसमें होता है रिलीज्ट ओन दिश्यूरिटी यदि बेलेबल ओफेंस था और थाने से उसको बेल दे दी गई यह तो उसके बारे में भी पैक्ट लिखे जाते हैं इसको किस प्रगार रिलीज किया गया और कौन शूरिटी है इसने जमानत दी उसका बात का लिखे उता है ग्ली से एसने विजटी चालडी में रह 새벽 कि इत्ने समय दना चाहिए उसका इंडैक्स के सथा को कि दो खुलोदेंस ज़गों पर एंडरागों बेंसिक सिंdar होती है जbec है तो वन Ridge पिके यिशा स्ट पंश इसार्ज को पिसमें लगाए जाती है कहीं पार अगर गन का इस्तेमाल हुआ है रिवॉल्वर की बैलेस्टिक रिपोर्ट हो थी यह सब बाते हैं चार्ड्स हुआए निश्कुल बात हैं कि इसी कोई चालान के दे शाच आण के अधार पर आगे विचार्न प्रारम होता और विचारण के पेले आरप हम देखकर alarms ब्लगाए जाता है और ऊस chilli ही फिर ट्राइल चलती है त्राइल मतलब न्यायले में पूरी प्रोसेडिंग या विचारम चलता है तो यह है मित्रों चार्शिट जिसको हम चालान भी कहते हैं इसी को यह अंतिम प्रतिवेदन रिपोर्ट भी कहते हैं और इसी को ही फाइनल रिपोर्ट भी कहते हैं यह वोग्यू इंजिए इस लेक्टर चैनल लॉएजी थैंक यू सो मुझ